मेरे हाथ में है Redmi 13C 5G आठ जी बी रैम दो सौ छप्पन जी बी वाला वेरिएंट। ये मैंने सेकंड हैंड परचेस किया है गाइस आठ हज़ार रुपये में और इन वारंटी है। तो बहुत लोग क्या करते हैं कि फ़ोन अगर सेकंड हैंड लेते हैं ना तो डायरेक्टली फॉर्मेट मार देते हैं, लेकिन फॉर्मेट मारने से पहले कुछ स्टेप्स रहते हैं गाइस जो आपको चेक करने रहते हैं कि आपका फ़ोन सही है कि गलत। तो यहाँ पे नॉर्मली आपको शॉर्टकट में दिखा देता हूँ, हम लंबा वीडियो नहीं खींचेंगे। सबसे पहले आपको जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद ऊपर सर्च करना है अकाउंट। अकाउंट सर्च करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा अकाउंट एंड सिंक्रोनाइज, वहाँ पे जाके चेक करना है। यहाँ पे सभी प्रकार के जो भी अकाउंट रहते हैं, Google, M I, Xiaomi account, Truecaller account, ये सब रिमूव करना रहता है। रिमूव कैसे करना है, यहाँ पे क्लिक करो, ओपन होने के बाद रिमूव का ऑप्शन आता है तो रिमूव कर देना रहता है। तो ये स्टेप आपको ज़रूर से अपनाना है। और उसके बाद आपको जाना है मेन सेटिंग में, जहाँ पे अबाउट फ़ोन में सबसे लास्ट ऑप्शन रहता है, उसके ऊपर का रीसेट फैक्ट्री डेटा, और यहाँ पे भी जाके आपको चेक करना है कि जो भी फैक्ट्री रीसेट आप कर रहे हो वो पूरी तरह रीसेट हो रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे सब कुछ लिखा हुआ है, यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हो, contact, photos, apps, account, backup, SD card, सब कुछ। तो erase all data, erase all data करना रहता है, बैकअप के ऊपर क्लिक नहीं करना है, फैक्ट्री रीसेट करना है। उसके बाद हमें टेन सेकंड का टाइम दिया जाता है कि आप जो दिशा चूज़ कर रहे हैं मतलब फैक्ट्री डेटा, वहाँ पे आपको कुछ भी बैकअप नहीं मिलने वाला वापस। तो आप इसके लिए कंफर्म है तो यहाँ पे नेक्स्ट करना रहता है। नेक्स्ट करने के बाद वापस से एक आता है कि जो भी इम्पोर्टेंट डेटा है वो वापस आपको नहीं मिलेगा, जहाँ पे आपकी अगर आईडी में होगा तो वही आपको मिलेगा। तो यहाँ पे ओके करना रहता है। ओके करने के बाद ये फ़ोन पूरा रिस्टार्ट हो जाएगा। और रीसेट करने से पहले जैसा कि मैंने आपको बताया कि अकाउंट में जाके पूरा चेक करना कि गूगल अकाउंट या फिर Xiaomi account activate तो नहीं है, नहीं तो फिर इसके बाद क्या होगा कि अकाउंट कभी भी ये अकाउंट ओपन करने के बाद जो आपका पुराना आईडी है वो ओपन करने के बाद ही फ़ोन एक्टिवेट होगा। अगर आप लोग रिमूव कर देते हैं तो उसके बाद आपको कोई दिक्कत नहीं रहेगी। अगर रिमूव नहीं किया तो आपका जब तक गूगल अकाउंट जो पुराना वाला होगा या तो फिर Xiaomi account जो पुराना वाला होगा वो नहीं इंस्टॉल करोगे तब तक आपका फ़ोन आप यूज़ नहीं कर सकते। तो ये बात का ध्यान रखना है। और आपको ये Xiaomi 13C कैसा लगा कमेंट कीजिए। दो आठ दो सौ छप्पन वाला वेरिएंट सेकंड हैंड आठ हज़ार में कैसा लगा कमेंट करना ना भूले दोस्तों।